नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास सेगमेंट News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आप बात करेंगे आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स की। चलिए शुरुआत करते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी में भोपाल में ड्रग्स फैक्ट्री खुलासे के बाद अब सरकार बड़ी तैयारी में है। जी हां, उद्योग विभाग के प्लॉट पर देश की सबसे बड़ी ड्रग्स फैक्ट्री का खुलासा होने के बाद अब मध्य प्रदेश की सभी औद्योगिक इकाइयों में भूखंडों का ऑडिट होगा। आपको बता दें कि प्रदेश स्तरीय ऑडिट की रूपरेखा तैयार कर जिला मुख्यालय पर सर्वे के निर्देश जो है वो भी अब जारी कर दिए गए हैं। वहीं भूखंड को अन्य किसी को किराए पर देने, वहां उद्योग के अलावा शोरूम या अन्य कोई गतिविधि संचालित पाए जाने पर भूखंड निरस्त करने की कार्यवाही होगी। यहाँ की 4100 हेक्टेयर क्षेत्र में 12,500 भूखंड औद्योगिक इकाइयों के लिए आवंटित है, जिसे उद्योग के लिए भूखंड आवंटित हुए उनमें क्या उद्योग ही लगाए गए हैं या फिर अन्य क-, कोई दूसरी गतिविधियां वहां संचालित हो रही हैं। यह सर्वे अब समूचे मध्य प्रदेश में जो है वो अब शुरू होने जा रहा है। बढ़ते आगे और आपको बता दें कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पंजीयन एवं मुद्रांक विभाग के संपदा 2.0 सॉफ्टवेयर का शुभारंभ कल 10 अक्टूबर 2024 को करने जा रहे हैं। जी हां, Kushabhau Thackeray international convention centre में दोपहर 1 बजे इसका शुभारंभ होगा। वहीं वित्त एवं वाणिज्यिक कर मंत्री जगदीश देवड़ा ने बताया कि संपत्ति पंजीकरण प्रक्रिया को डिजिटल बनाने की दिशा में राज्य शासन का एक महत्वपूर्ण यह कदम है। वहीं उन्होंने प्रदेश में बताया कि प्रदेश में रजिस्ट्री के नए नियम जो हैं वो लागू किए गए हैं। इस उन्नत सॉफ्टवेयर का पायलट प्रोजेक्ट का क्रियान्वयन जो है वो गुना, हरदा, डिंडोरी और ratlam जिलों में सफलतापूर्वक पूर्ण भी कर लिया गया है। आगामी गुरुवार को इसे प्रदेश के सभी 55 जिलों में जो है वो लागू किया जाएगा। बढ़ते हैं आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश में श्री राम पथ गमन के विकास के लिए एक कमेटी बनाई गई है। जी हाँ, मुख्य सचिव की अध्यक्षता में दो समितियों का गठन किया गया है। वहीं श्री राम पथ गमन के कामों के क्रियान्वयन और नियमित समीक्षा के लिए विभागीय सचिवों की एक समिति बनाई गई है, जिसमें अपर मुख्य सचिव जल संसाधन, प्र-, प्रमुख सचिव नगरीय प्रशासन, लोक निर्माण और वित्तीय सदस्य होंगे। वहीं इस समिति में, अ, मुख्य प्रमुख सचिव संस्कृति पर्यटन समिति के पदेन सदस्य भी इसमें सचिव होंगे। बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग ने मुख्य सचिव अनुराग जैन की अध्यक्षता में एक कमेटी भी बनाई है। यह समिति श्री राम पथ गमन स्थलों के विकास की इंटीग्रेटेड स्कीम के निर्माण, और आपको बता दें कि इसके कार्यों के क्रियान्वयन एवं नियमित समीक्षा के लिए विभागीय सचिवों की समिति जो है वो अब काम करेगी। बढ़ते आगे और आपको बता दें कि दिल्ली और मुंबई में प्रतिनियुक्ति पर अब अफसरों की मनमर्जी जो है वो नहीं चलेगी। जी हाँ, अधिकारियों को अब एसीएस, जीएडी सहित चार अफसरों की सहमति लेनी ही होगी। सामान्य प्रशासन विभाग ने अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में अफसरों की इंटर्न, इंटरनल इन्वेस्टिगेशन कमेटी का एक गठन किया है। इस कमेटी की जांच रिपोर्ट जो है वो अब अनिवार्य होगी। वहीं ये कमेटी एमपी भवन, मध्यांचल और मध्य लोक मुंबई में प्रतिनियुक्ति को लेकर फैसला करेगी। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के बुदनी और विजयपुर में विधानसभा सीट पर जल्दी उपचुनाव होने वाले हैं। वहीं इन तैयारियों के बीच कांग्रेस ने ईवीएम सेट करने की भी आशंका जताई है। जी हां, पूर्व कानून मंत्री ने यह कहा है कि हरियाणा के बाद अब मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में ईवीएम जो है वो सेट होगी। पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने मध्य प्रदेश विधानसभा उपचुनाव में ईवीएम सेट होने की आशंका जताई है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि एमपी में ईवीएम सेट हुई तो बीजेपी जीत जाएगी। वहीं मुझे पूरी आशंका है कि ईवीएम सेट की जाएगी। उन्होंने कहा कि हरियाणा में ईवीएम मशीन की बैटरी निन्यानवे प्रतिशत चार्ज निकली। जहां बैटरी फुल चार्ज निकली वहां वहां भाजपा की, भाजपा को जीत मिली है। वहीं जहां 60 से 70 प्रतिशत चार्ज बैटरी वाली ईवीएम से कांग्रेस जीती है। ये बड़ी आशंका जताई है मंत्री पीसी शर्मा ने। तो यह थी आज की मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।